हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग। मैं Kapil choudhary आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Inspirall study में। बच्चों आज एक और ऑन डिमांड टॉपिक हम लेकर के आए हैं आप लोगों के लिए, जिसका नाम है oogenesis. ठीक है, देखो कल हमने आपको Spermatogenesis पढ़ाया था जिसमें स्पर्म को बनाया जाता है। ठीक है, आज हम oogenesis पढ़ेंगे। देखो कल दोनों की टर्म मैंने आपको बता दी थी कि किस तरीके से इनको हम Spermatogenesis और oogenesis कह रहे हैं। देखो बच्चों, अगर Spermatogenesis में स्पर्म लगा हुआ है तो सिंपल सी बात है कि स्पर्म बनाने की प्रोसेस Spermatogenesis है। ठीक है, अगर oogenesis है आपका तो oogenesis में सबसे पहले ओ वर्ड का यूज हुआ है, तो oogenesis को उस ओ वर्ड से याद करेंगे कि ओ आपका ovum होता है। ठीक है, यानी ओ फॉर ovum. क्लियर है बच्चों? अब देखो ध्यान से, oogenesis होती है ovum बनाने की प्रोसेस। अब देखो बच्चों, Spermatogenesis में थोड़ा पोर्शन अलग है, यानी अलग प्रोसीजर है। ठीक है, लेकिन oogenesis में बिल्कुल डिफरेंट है। ठीक है, तो वो डिफरेंट क्या है वो जरा जान लेते हैं। देखो बच्चों, हर एक गैमेट का जो निर्माण होता है वो हमारी जर्म सेल से होता है, यानी जो जर्मिनल सेल होती है उनसे होता है। ठीक है जी, तो यहां पर देख लेते हैं कि यहां पर भी आपके तीन फेज होने वाले हैं। पहला आपका मल्टी मल्टीप्लिकेशन फेज, ठीक है, दूसरा आपका ग्रोथ फेज और तीसरा आपका मैचुरेशन फेज। ठीक है जी, ये तीन फेज यहां पर भी होने वाले हैं। दूसरी चीज और भी ऐसी कि इसमें प्रोफेज और आपका मेटाफेज भी आ जाएगा। ये आपने इलेवेंथ क्लास में जब सेल डिवीजन पढ़ा था तब आपने पढ़ा होगा। ठीक है जी, अब देखो बच्चों, हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अब अंडाणुजनन देखेंगे, यानी oogenesis, अंडाणुओं का निर्माण कैसे होता है। अब देखो बच्चों, सबसे पहले मेरे पास है एक जर्म सेल, ठीक है, जिसको कहेंगे जर्म एपिथेलियल सेल्स। ठीक है, एपिथेलियल सेल्स। क्लियर है बच्चों? ये आपकी टू एन होती है। कल मैंने आपको बताया था कि 46 क्रोमोसोम जिसमें हो, ठीक है, 46 क्रोमोसोम जिसमें हो। अब देखो बच्चों, ये टू एन और एन का फंडा आज फिर बता देता हूं आपको। एक नंबर होता है हैप्लॉइड, ठीक है, हैप्लॉइड को कहते हैं एन, यानी कि एन की संख्या होती है 23। ठीक है, अगर आपको डिप्लॉइड लिखा आ जाए कि डिप्लॉइड यानी two N, two N is equal to twenty three into two यानी 46, जिसमें क्रोमोसोम 23 हो वो हैप्लॉइड और जिसमें क्रोमोसोम 46 हो वो आपका डिप्लॉइड। ठीक है, तो यहां पर ये जर्म सेल जो है वो डिप्लॉइड है। ठीक है बच्चों, अब ये जर्म सेल जो है वो आपकी प्रोफेज फर्स्ट होगा, इसमें प्रोफेज फर्स्ट होगा डिवीजन। ठीक है, और यहां पर ये एक नई सेल बनेगी जो भी आपकी टू एन होगी, यानी इसमें भी आपके 46 गुणसूत्र होंगे।
ठीक है बच्चों, ये तो थी आपकी जन्म से। देखो आपको पता है कि फीमेल बॉडी के अंदर जन्म से ही आपकी जर्म सेल्स जो हैं वो तैयार होना शुरू हो जाती हैं। ठीक है, तो ये जो प्रोसेस थी यहाँ तक की, ये थी जन्म से आपकी प्यूबर्टी तक की, यानी प्यूबर्टी से पहले की। अब प्यूबर्टी शुरू होगा तो उसमें क्या होगा कि ये जो आपका टू एन बना था, इस टू एन को यहां पर देखो, इस टाइम इस टू एन में जो आपका टू एन है, इस टू एन में नरिशमेंट यानी ये खाना वगैरह संचय करेगा, यानी कह सकते हैं कि अपना वॉल्यूम बढ़ाएगा। क्या बढ़ाएगा? वॉल्यूम बढ़ाएगा। ठीक है, इसको हम कहते हैं उगोनियम, ऊपर वाले को जो oogonia कहते हैं, ये आप लोगों को पता चल गया होगा क्योंकि स्पर्म में हमने आपको बताया था स्पर्मेटोगोनिया। ठीक है, तो ऐसे ही इसमें oogonia. अब यहाँ पर क्या होता है, ये आपका वॉल्यूम बढ़ाएगा तो सिंपल सी बात है कि आपकी सेल होगी टू एन ही। ठीक है, और इसका क्या हो जाएगा, ये बढ़ जाएगा, वॉल्यूम बढ़ जाएगा क्योंकि साइज बढ़ जाएगा इसका। ठीक है, अब देखो बच्चों, उसके बाद यहाँ पर इसमें होगा मियोसिस, मियोसिस फर्स्ट। ठीक है, मियोसिस, ये थोड़ी टर्म ऐसी है, मियोसिस फर्स्ट यानी पहला मियोसिस होगा। अब मियोसिस में क्या पढ़ा था हमने कि क्रोमोसोम आधे हो जाएंगे, तो यहाँ पर टू एन यानी छियालीस था, अब ये क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी थ्री। लेकिन बच्चों इसमें एक सबसे बड़ा चेंजेस क्या आएगा वो जरा सुन लो। पहले वाला जो ट्वेंटी थ्री होगा, ठीक है, ये भी एन होगा, ये भी एन होगा, अलग अलग है, लेकिन ये आपका प्रॉपर, ये आपका क्या होगा, प्रॉपर कह सकते हैं इसको कि ये ovum बनने वाली स्टेज होगी। ठीक है, ovum बनने वाली। लेकिन ये दूसरे वाला है, ये प्रॉपर डेवलप्ड नहीं होगा। देखो बच्चों इसमें होता क्या है कि न्यूक्लियस का तो कंप्लीट डिवीजन हो जाएगा, यानी जो कार्योकाइनेसिस की प्रोसेस है वो तो हो जाएगी कंप्लीट, लेकिन इसमें साइटोकाइनेसिस नहीं होगा। इसमें आपका इसका जो साइटोप्लाज्म वो ज्यादा रहेगा, इसमें आपका साइटोप्लाज्म कम रहेगा। ठीक है, इसको हम बोलते हैं पोलर बॉडी। ठीक है, पोलर बॉडी। ठीक है जी, ये हमारा क्या था, प्राइमरी oocyte था, oocyte. ये हमारा क्या बना, सेकेंडरी oocyte. ठीक है जी, अभी आपको दोबारा से समझाऊंगा इसको। ये आपका हो गया पोलर बॉडी। अब ये पोलर बॉडी जो है आपकी फर्स्ट पोलर बॉडी यानी पहली पोलर बॉडी, ये पोलर बॉडी बाद में जाके मर जाती है। ठीक है, यहां लिख सकते हैं हम डाइस, मरती है सौ परसेंट। ठीक है जी, बचता गया हमारे पास सेकेंडरी oocyte. अब सेकेंडरी oocyte जो है वो आपका आगे जा करके ovum बनता है। ठीक है जी, क्या बनता है, ovum. यानी आप लोगों को पता चल गया होगा कि जो जर्म सेल है उस जर्म सेल से केवल एक ही ovum तैयार होता है। और बच्चों इतना आप सभी को पता ही है कि हर महीना एक फीमेल बॉडी एक ovum रिलीज करती है। ठीक है, लेकिन यहां पर आप लोग समझ के चलें कि जर्म सेल जो है वो आपका एक अपना ओगोनियम निकाल करके जो दूसरी चीज बनती है, देखो स्पर्म आपके कितने सारे बन रहे थे, बहुत सारे, लेकिन आपका ovum एक ही बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो डिवीजन हो रहा है इसमें, ठीक है, ये जो डिवीजन होता है आपका, इसमें क्या होगा, एक तो बन जाएगा क्या ovum, और बाकी जो पोलर बॉडी जो है वो आपकी डाइजेनी मर जाएंगी। अब होता क्या है बच्चों, इसके बाद जब ये ovum बन जाता है तो इस ovum के बाद अगर इसमें आकर के स्पर्म मिलता है, ठीक है, स्पर्म मिलता है तो एन आपका स्पर्म है, यानी 23 पेयर्स, सॉरी 23 क्रोमोसोम उसमें है और 23 क्रोमोसोम हमारे ovum में, तो 23 और 23 46, ठीक है बच्चों। अगर ये ऐसा ना हो तो क्या होगा, देखो बच्चों, अगर ovum हैप्लॉइड ना हो तो अगर बच्चों हैप्लॉइड नहीं होगा तो सिंपल सी बात है कि डिप्लॉइड होगा। अगर डिप्लॉइड होगा तो 46 गुणसूत्र किसके, आपके ovum के, और 46 गुणसूत्र स्पर्म के, तो 92 हो जाएंगे, ठीक है जी। तो इसीलिए नहीं होता क्योंकि गुणसूत्रों की जो संख्या है यानी क्रोमोसोम्स की जो, जो संख्या है वो आपकी सेम रहती है, यानी जितनी हमारी एक सेल में होने चाहिए, जितने हमारी एक न्यूक्लियस में होने चाहिए यानी 46, उतने ही आपके किस में होंगे, आपकी अगली जो जनरेशन है उसमें भी होंगे। अगर ऐसा नहीं होता तो जनरेशन के अंदर बहुत अलग अलग प्रकार, मतलब मेरी जनरेशन है उसके अंदर 92, उसके उससे अगली जनरेशन है उसके अंदर एक सौ चौरासी यानी 184, उसका डबल कर दो, फिर उसका डबल कर दो, ऐसे तो बहुत बड़ी दुर्गति हो जाएगी, पूरी बॉडी के अंदर क्रोमोजोम ही क्रोमोजोम दिखेंगे फिर तुम्हें, है ना। तो ये केवल बैलेंस करने के लिए एक सृष्टि को, क्योंकि भगवान ने हर एक चीज़ को बैलेंस करके बनाया है, है ना। तो बच्चों अब देखो, जो आपका oogenesis था, पहले क्या थी, जर्म सेल थी, उस जर्म सेल में प्रोफेज फर्स्ट हुआ, प्रोफेज फर्स्ट होकर के उसमें टू एन ही बना आपका, जिसको उगोनियम यानी oogonia कहते हैं, ठीक है। अब ये oogonia क्या होगा, इनमें से एक, एक उठा लिया हमने, इसमें क्या होगा कि इसका जो फूड मटेरियल है यानी फूड मटेरियल इसमें भरेगा, संचय होगा, स्टोर करेगा, ये मतलब कह सकते हैं कि अपना वॉल्यूम बढ़ाएगा। जब वॉल्यूम बढ़ाएगा तो वॉल्यूम बढ़ाने पर, ठीक है, ये कुछ इतना बड़ा हो जाएगा, ठीक है, इतना बड़ा हो जाएगा। जब इतना बड़ा हो गया तो इसके अंदर मियोसिस डिवीजन होगा, ठीक है, क्या होगा, मियोसिस डिवीजन होगा। पहले आपका माइटोसिस हुआ, उसके बाद अब मियोसिस हुआ, ठीक है। मियोसिस में आधे आधे क्रोमोजोम हो जाएंगे, तो ट्वेंटी थ्री एन और ट्वेंटी थ्री एन, यानी क्या कह सकते हैं कि एन जो है, एन की संख्या 23 है। अगर 23 होगी तो एन ही बोलेंगे उसको, हैप्लॉइड बोलेंगे। अब यहाँ पर क्या होगा कि जो 23 है और ये जो 23 है, इसमें बच्चों न्यूक्लियस का डिवीजन तो हो जाता है प्रॉपर, यानी कैरियोकाइनेसिस, लेकिन साइटोकाइनेसिस नहीं होता। तो इसीलिए ये वाली जो बॉडी है ये पोलर बॉडी बोली जाएगी और ये बाद में मर जाती है, लेकिन ये वाला आपका प्रॉपर ovum बनता है। इसलिए एक जर्म सेल से आपका एक ही ovum तैयार होगा। I hope आप लोगों को ये टॉपिक समझ आया। बच्चों बस एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शेयर कर दिया करो, बाकी आपसे कोई भी मेरी रिक्वेस्ट नहीं है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप अपने आप लाइक करोगे, अपने आप सब्सक्राइब करोगे, तो बच्चों बस शेयर कर दिया करो, ठीक है। बस आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत बच्चों, जय माता दी एंड जय श्री राम।